उधर कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष के चुनाव के लिए प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष उदयभान और पूर्व मुख्यमंत्री और विपक्ष के नेता भूपेंद्र सिंह हुड्डा समेत अन्य पीसीसी डेलीगेट्स ने हरियाणा प्रदेश कांग्रेस कार्यालय चंडीगढ़ में मतदान किया। आपको बता दें कि कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष पद के लिए मल्लिकार्जुन खड़गे और शशि थरूर के बीच मुकाबला है। वहीं प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष उदयभान ने आरोप भी लगाया और कहा कि कुलदीप बिश्नोई ने कांग्रेस और आदमपुर की जनता के साथ विश्वासघात किया है और कांग्रेस निश्चित तौर पर चुनाव भारी मतों के अंतर से जीतेगी। इसके साथ ही उदयभान ने इनेलो और जननायक जनता पार्टी को बापू बेटा की पार्टी तक बता दिया। कांग्रेस पंचायत चुनाव के लिए कितनी तैयार है, इस बारे में प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष उदयभान से खास बातचीत की हमारे चंडीगढ़ से ब्यूरो चीफ अनिल कुमार ने।
अध्यक्ष पद पर चुनाव हो रहा है। haryana congress कार्यालय चंडीगढ़ में चुनाव प्रक्रिया चल रही है। इस समय मेरे साथ हैं हरियाणा प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष उदयभान। इनसे जानते हैं कि चुनाव मैदान में कौन-कौन उम्मीदवार मैदान में हैं और चुनाव प्रक्रिया कैसे चल रही है। जी।
आप देख रहे हैं कि चुनाव प्रक्रिया बहुत शांतिपूर्वक ढंग से यहाँ पर चल रही है। हमारे कांग्रेस पार्टी के राष्ट्र अध्यक्ष के दो उम्मीदवार खड़े हैं, श्री मल्लिकार्जुन खड़गे जी और दूसरे श्री शशि थरूर जी। दोनों के पोलिंग एजेंट अंदर बैठे हुए हैं। हमारे जो सेंट्रल इलेक्शन अथॉरिटी द्वारा जो ड्यूटी लगाई गई है, पीआरओ और एपीआरओ, उनकी पूरी टीम उनके निर्देशन में चुनाव प्रक्रिया पूरी तरह से चल रही है। एक एक करके डेलीगेट जैसे आते जा रहे हैं वो अपने वोट कास्ट कर रहे हैं और बहुत ही शांतिपूर्ण ढंग से, बहुत ही निष्पक्ष तरीके से सारी जो चुनावी प्रक्रिया बदस्तूर जारी है।
उदयभान जी, मतदान के बाद नतीजे कब घोषित किए जाएंगे?
मतदान आज चार बजे तक का है और उन्नीस तारीख को परसों ये नतीजे वहीं पर एआईसीसी के ऑफिस में, वहीं पर इनका, क्यों सभी प्रदेशों में जहाँ चुनाव चल रहे हैं पीसीसी में, वहाँ से जो सभी जो बक्से हैं वो सब दिल्ली जाएंगे और दिल्ली उन्नीस तारीख को परसों उनकी काउंटिंग होगी और काउंटिंग बाद में रिजल्ट डिक्लेयर होगा।
उदयभान जी, आदमपुर उपचुनाव हो रहा है, इसको लेकर कांग्रेस की क्या तैयारियां हैं और जीत के प्रति कितने आश्वस्त है कांग्रेस?
कांग्रेस पूरी तरह से मजबूती के साथ चुनाव लड़ रही है और हमें पूरा भरोसा है। मैं अभी दो दिन अभी मैं वहीं पर रहा था और नॉमिनेशन के बाद में, लोगों का इतना भारी रिस्पॉन्स है और विशेषकर कुलदीप बिश्नोई के प्रति जिस तरह से उन्होंने कांग्रेस पार्टी और आदमपुर की जनता के साथ विश्वासघात किया, उससे वो बहुत ज़्यादा रोष में है। और मैं कह सकता हूं कि निश्चित रूप से कांग्रेस पार्टी भारी बहुमत से आदमपुर चुनाव जीतने जा रही है।
उदयभान जी, एक आरोप ये भी लग रहा है कि कांग्रेस हरियाणा में बापू बेटा की पार्टी है, जबकि अध्यक्ष आप हो।
बापू बेटा की पार्टी जब आपने खुद ही कह दिया कि मैं अध्यक्ष हूं तो बापू बेटा की पार्टी कैसे हो गई? ये कांग्रेस सबकी पार्टी है, कांग्रेस का हाईकमान है, कांग्रेस सेंटर से जो सारा वहां से दिशा निर्देश के मुताबिक चलती है, जो सारे सभी प्रदेशों में पूरे देश के अंदर कांग्रेस की जड़ें हैं। कांग्रेस किसी की बपौती नहीं है। जो बापू बेटों की पार्टी है वो तो ऐसी है जैसे इनेलो है, बापू बेटों की पार्टी, और ऐसे ही ये चाहे वो jjp है, ये बापू बेटों की पार्टी है। ये कांग्रेस में लोकतांत्रिक व्यवस्था है और उसके मुताबिक ही पार्टी चलती है।
उदयभान जी, ये फिर आरोप विरोधी क्यों लगा रहे हैं कांग्रेस पर?
क्या आरोप लगा रहे हैं कि कोई विरोधी क्या आरोप लगाता है, उससे उनके अपने विवेक के ऊपर निर्भर करता है। उनके पास तो कुछ कहने को तो कोई है नहीं, उनके पास तो अपने कैंडिडेट भी नहीं थे, इनेलो के पास भी और ना ही आम आदमी पार्टी के पास भी। जो कांग्रेस के भगोड़े थे उनके उन्होंने अपना कैंडिडेट चुन लिया। अब असली कांग्रेस के कैंडिडेट होते हुए इन नकली कांग्रेसियों को कौन वोट देगा?
उदयभान जी, पंचायत चुनाव भी अनाउंस हो चुके हैं, दो चरणों के अनाउंस हो गए हैं अठारह जिलों के। कांग्रेस कितनी तैयार है पंचायत चुनाव के लिए?
कांग्रेस सिंबल पर चुनाव नहीं लड़ रही है पंचायत के, ना पहले कभी लड़ा। पंचायत में पंच, सरपंच, ब्लॉक समिति, जिला परिषद, ये सारे जो ना आपसी भाईचारे के चुनाव हैं, इनमें कांग्रेस कोई भी दखल नहीं देना चाहती।
ये थे मेरे साथ हरियाणा प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष उदयभान। इन्होंने बताया कि कांग्रेस अध्यक्ष का चुनाव चल रहा है और मतों की गिनती 19 अक्टूबर को होगी। अनिल कुमार, टोटल न्यूज, चंडीगढ़।